हाँ, hello students, your most welcome on my YouTube channel doctor knowledge guru. Today I am starting about the head injury. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं लास्ट टॉपिक आपकी Head injury क्या होती है, जिसमें आपका इसमें बताया गया है कि Head injury कैसे होती है, इसके डिजीज़ के बारे में। आपका ये डिजीज़ तो नहीं होता है, इसके बाद Head injury होने के बाद ही डिजीज़ होता है। ठीक है, देखिए Head injury क्या होता है। A head injury is any trauma to the skull or brain. Head injury can be either closed or open. Some head injury are severe enough to cause brain damage or even death. A head injury is any trauma to the skull or brain, यानी इसमें बता रहा है आपका कि अगर आपका Head injury हो रहा है तो इसका मतलब है एनी ट्रामा, यानी किसी भी प्रकार से चोट लग जाना, किसमें आपका स्कल या फिर ब्रेन में। अगर आपका स्कल या ब्रेन में किसी भी प्रकार से चोट लग जा रहा है तो उसे हम क्या बोलते हैं, Head injury बोलते हैं। ठीक है, head injury can be either closed or open. Some, देखिए Head injury क्या बता रहा है, head injury can be either closed or open. Some head injury are severe enough to cause brain damage. इसमें बता रहा है head injury can be either close or open, यानी या तो ये आपका क्लोज भी हो सकता है या फिर ओपन, यानी कि चोट जब भी लगती है तो वो खुल भी जाता है या फिर बंद ही रहता है। ठीक है, injury, some head injury are severe enough to cause, यानी कुछ इंजरी जो होती है सीवियर होती है, कैन काज ब्रेन डैमेज, जो ब्रेन को डैमेज कर सकती है या फिर डेथ भी हो सकता है। याद रखिएगा सिंपल सा Head injury के बारे में। Head injury में यानी चोट लग जाए चाहे आपके ब्रेन या फिर आपके स्कल में, इसमें क्या होता है, या तो ये आपका ओपन होता है या फिर क्लोज होता है। ये आपका अगर सीवियर में चला जाता है तो आपका ब्रेन डैमेज भी हो सकता है या फिर आपकी डेथ भी हो सकती है। ठीक है, ये है Head injury. चलिए इसके टाइप्स देखते हैं। टाइप्स इसके अलग-अलग टाइप्स होते हैं, किस टाइप्स के चोट लगते हैं आपके देखते हैं। Haematoma, haemorrhage, oedema, skull fracture, diffuse axonal injury. देखिए हिमेटोमा इसमें अलग-अलग बताया है। हिमेटोमा क्या होता है, इसमें आपका जो ब्लड वेसल्स होते हैं वो आ-, उसके आउटसाइड में क्या होता है, हिमेटोमा में क्लॉटिंग हो जाता है, यानी क्लॉट कर जाता है, बाहर की तरफ होता है क्लॉटिंग हिमेटोमा में। हेमरेज आपका ब्लीडिंग, एडिमा स्वेलिंग होता है, स्कल फ्रैक्चर आपका स्कल फ्रैक्चर हो सकता है, डिफ्यूज एक्सोनल इंजरी, इसमें आपका जो है ब्रेन, जो ब्रेन सेल होता है वो डैमेज हो सक हो जाता है, लेकिन ब्लीडिंग नहीं होती है इसमें, इसमें ब्लीडिंग नहीं होती है लेकिन ब्रेन सेल जो है डैमेज हो जाता है। ठीक है, इसके टाइप्स है haematoma, haemorrhage, oedema, skull fracture और डिफ्यूज एक्सोनल इंजरी। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं इसके काजेस के बारे में देखते हैं। काजेस क्या होते हैं इसके।
Falls, vehicle accident, injury. Falls आपका दिया गया, यानी कि अगर आप किसी भी वजह से गिर जाते हैं, ऊपर से या नीचे की तरफ आप गिरते हैं, ज़्यादा या नीचे की तरफ गिर जाते हैं तो सिर पे चोट लग जाती है तो भी आपका Head injury होता है। व्हीकल एक्सीडेंट यानी कि मोटरसाइकिल या फिर व्हीकल से किसी भी तरह से एक्सीडेंट हो जाता है तो भी आपका Head injury होने के चांसेस हैं। इंजरी, इंजरी आपका चोट लग जाए किसी वजह से, झगड़े या मारपीट में भी हो सकता है इंजरी, ठीक है। अलग-अलग तरह से हो सकते हैं, ये वजह होते हैं Head injury के, ठीक है। इसके सिम्टम और साइन देखते हैं क्या होते हैं इसके सिम्टम और sign. Headache, mild confusion, vomiting, loss of consciousness, balance problem and inability to focus the eye, memory loss, slurred speech. Symptom और साइन देखिएगा इसका क्या बता रहा है। हेड एक, हेडेक होता है इसमें, सिंपल सा हेडेक होगा ही। माइल्ड कन्फ्यूजन, कन्फ्यूजन रहता है कहाँ पे है कहाँ पे नहीं है, उसको कैसे लगी। वोमिटिंग, उल्टी महसूस होने लगता है या होता है। लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, अपना कॉन्शियसनेस खो देता है। बैलेंस प्रॉब्लम, सही तरह से वो बैलेंस नहीं बना पाता यानी खड़ा नहीं हो पाता है। And inability to focus the eye, और आप फोकस भी नहीं कर पाता है यानी देख भी नहीं पाता है सही से। मेमोरी लॉस, मेमोरी लॉस भी हो सकता है। स्लर्ड स्पीच यानी बोलने में लड़खड़ा लड़खड़ाहट की तरह आती है, यानी सही तरह से बोल नहीं पाता है। ये हैं इसके सिम्टम और साइन जो इस तरह से होते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसके कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं इसके? Seizures, hydrocephalus, vertigo, infection, headache. Simple सा है, यानी कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं इसका। दौरे आने लगेंगे, सीजर्स आपका दौरे आने लगेंगे। हाइड्रोसिफेलस यानी कि आपके ब्रेन में वाटर हो, वाटर भर जाएगा। वर्टिगो, वर्टिगो आने लगेगा, मूर्छा आने लगेगी। इन्फेक्शंस, आपके ब्रेन में इन्फेक्शंस होने लगेंगे, हेडेक हमेशा रहेंगे, ठीक है। यह है आपके कॉम्प्लिकेशंस। चलिए अब देखते हैं डायग्नोसिस क्या बनाना चाहिए हमें। Physical examination, CT scan, MRI, BP measure, ICP, ABG. Physical examination आपको सिंपल सा मालूम ही है, इसमें फिजिकल एग्जामिनेशन यानी मॉनिटरिंग करेंगे। सीटी स्कैन, सीटी स्कैन से पता लगाएंगे कहाँ पे किस तरह से चोट लगी है। एमआरआई से भी पता लगाएंगे। बीपी मेजर, बीपी मेजर आपका इसी में फिजिकल एग्जामिनेशन में ही आ जाएगा। आईसीपी, इंट्राक्रेनियल प्रेशर देखेंगे कितना प्रेशर बनाना बन रहा है। एबीजी, एबीजी टेस्ट में देखेंगे कितना गैस है आपका आर्टेरियल, आपका जो आर्टेरियल में है गैस कितना है, ठीक है।
अब देखिए इसका डायग्नोसिस हो चुका है। अब देखेंगे हम ट्रीटमेंट के बारे में। इसका ट्रीटमेंट में सबसे फर्स्ट देखेंगे प्रिवेंशन। प्रिवेंशन क्या होता है? सबसे पहले हम प्रिवेंशन, हमें ऐसा ना हो Head injury हमेशा हो, यानी कि Head injury ना होने पाए, उसके लिए प्रिवेंशन क्या करेंगे देखिए। Wearing seat belt when a vehicle, wearing a helmet when using a motorcycle, following safety precaution when playing contact sport. देखिए प्रिवेंशन में बता रहा है आपका क्या पहनना चाहिए, आपका आपका जो साइड बेल्ट है यानी कि सीट बेल्ट आपको पहन, सॉरी वेयरिंग सीट बेल्ट है, सीट बेल्ट आपको पहनना है when a vehicle, यानी जब आप, आप व्हीकल यानी कि गाड़ी चला रहे हैं तो उस टाइम आपको सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी है। Wearing a helmet when using a motorcycle, जब आप मोटरसाइकिल यूज कर रहे हैं तो आपको हेलमेट लगाना बहुत ज़रूरी है। Following safety precaution and playing contact sport, यानी जब भी आप कोई भी खेल खेल रहे हैं तो उस टाइम आपको प्रिकॉशन से यानी कि सेफ्टी ज़रूरी है यूज करना है, उस टाइम भी आप हेलमेट का यूज़ कर सकते हैं सपोर्ट के लिए अपने हेड को, ठीक है। ये प्रिवेंशन करने की वजह कर लेंगे तो आपको Head injury के चांसेस नहीं रहेंगे। मेडिकेशंस, मेडिकेशंस में क्या करेंगे देखिएगा, बैंडेज, सबसे फर्स्ट तो हम बैंडेज लग करेंगे, उसको बैंड करेंगे यानी कि आपका ब्लड ज़्यादा ना निकलने पाए उसको बैंड, बैंडेज लगाएंगे। मैनिटॉल इंजेक्शन देंगे, एंटीप्लेटलेट्स यूज करेंगे, hypertensive drug, anti cholesterol, vitamin C, antibiotics, यानी कि इसमें इस तरह से सभी दवा चलाएंगे। मैनिटॉल का यूज करेंगे, एंटीप्लेटलेट्स यूज करेंगे, हाइपरटेंसिव ड्रग को यूज करेंगे, एंटी कोलेस्ट्रॉल यूज करेंगे, विटामिन सी भी यूज करेंगे जिससे ब्लड आपका रुक जाए, एंटीबायोटिक्स यूज करेंगे, इन्फेक्शंस ना होने पाए, ठीक है। इस तरह से हम यूज़ करके अपना क्या कर सकते हैं, Head injury को बचा सकते हैं, ठीक है। कभी कभी ज़रूरत पड़ जाती है तो सर्जरी भी करना पड़ जाता है। इस तरह से आपका Head injury होता है। आज की टॉपिक यहीं पे समाप्त होती है। और भी बहुत इसके आपके न्यूरोलॉजिकल के टॉपिक हैं, इसमें इसके पहले पढ़ाया गया है, उसको देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, समझ में आ जाएगा आपको। ये आज की टॉपिक यहीं पे समाप्त होती है। मिलते हैं अगले दिन नए टॉपिक के साथ। Thank you.